चलिए अगला कोशन देखते हैं कोशन नबर 36 इन ट्राइंगल ABC राइंगल एट B अंगल A एकोल टो अंगल C फाइंड दा वाल्यू आफ नंबर वन दू प्राइंगल से इसमें साइन आफ A कॉस C प्लस कॉस A साइन C इसके साइन प्राइंगल में साइन A, साइन B प्लस कॉस A, कॉस B तो देखिए बहुत ही आसान कोशन है हमको एक राइंगल ट्राइंगल गिवेन है ABC जो की राइंगल है एक बी पर यहां पर बन्ने वाला एंगल हो गया हमारे पास 90 डिग्री साथ-साथ हमको गिवेन है कि एंगल A is equal to the angle C तो एक एंगल अगर 90 डिघ्री का हो गया तो रिमाइनिंग दौनों आंगल 45 45 डिग्री के हो जाएंगे क्योंकि इस ही के इसमें तीनों आंगल का sum 180 डिग्री होगा क्योंकि हम जानते हैं त्राइंगल के अंदर तीनों एंगल का सम्म 180 डिग्री होता है, okay? तो A भी एंगल होगे, हमापास 45 डिग्री, एंगल C भी होगे, हमापास 45 डिग्री, जो कि आपस में equal है, okay? तो हमारे पास तीनों एंगल की वैल्यू आ गई है, तो हमको सिंपल इंगल को पुट करना है और सिंप्लिफाय करना है, तो प्रॉल्लम नमबर वान हम स्वाल्ट करते है, साइन ओफ एंगल यहां डारिक पुट करते रहूं, जो एंगल A है, वो है 45 डिग्री, इंटू कॉस ओ C, साइन ओफ C भी हो गया 45 डिग्री, अब इनकी वाली पूत पूत की, साइन 45 की वाली होथी, one upon root 2, cos 45 की वाली हो, one upon root 2, plus of, again, one upon root 2 into one upon root 2, okay, simplify किया root 2 into root 2 2 1 upon root 2 plus of root 2 into root 2 1 upon root 2 right दोनों का base same है तो LCM आ गया 2 numerator add हुआ तो यह भी हो गया 2 2 से 2 cancel तो answer आया 1 तो problem number जो 1 थी इसका answer आ गया 1 तो चलिए साथ साथ second को भी solve कर लेते हैं simple हमको value put up करने हैं मैं direct value put कर रहा हूं sin of a a के place per 45 into sin of b b के place per 90 degree plus of cos of a a के place per 45 cos of b b के place per b angle 90 degree इसे solve किया sin 45 की value 1 upon root 2 sin 90 की value 1 plus of cos 45 की value 1 upon root 2 और cost 90 की जो value होती है वो होती है 0 ओके solve किया तो 1 upon root 2 यह तो 0 हो गया तो final answer आ गया हम आपस 1 upon root 2 तो problem number second का answer हुआ 1 upon root 2 ओके clear है note कर लीजिए